सबसे पहले मैं सुनाना चाहूँगा मेरी माँ के उपर जो मेरे लिए डेडिकेशन है कि मैं जो भी लिखता हूं सबसे पहले उनी को सुनाता हूं कि हाँ मने ये लिख्या है मा, मेरी मा, प्यारी मा, मम्मा अब सुना जांसे बोली है सुरत उसकी, ना दिल पर कोई बोड है प्यार से सबको हसी दे दे क्या उससे भी प्यारी कोई खोज है अब दो लप्ज, यानि की मेरे मां और मेरे बापा यानि मेरे मम्मी बापा के उपर बढाई है दो लब्जों के लब्ज मुझे बहुत प्यारे है वो दो मेरे बाकि सब तुम्हारे है अब मैंने लिखा रहा कि कोई इंसान गल्द नहीं होता उसके उपर बात है परविरिष्ट की बात होती है परवरिष्ट की बात होती है वरना कोई व्यक्ति गत नहीं होता बहुत दिनों बाद मिले हो कहा रहते हो सुना है मंदिर की चोखट पर तुमने आजियाना बना लिया है ये तबका है जब बाई चांस ऐसा था कि मैं तूटकर भिखर ही गया हूँ लास्ट टाइम समाल लो इस कदर अपने आपको इस कदर अपने आपको सजा दिये बैठे हैं जैसे कतल किया हो किसी का और लास्ट लिये बैठे हैं आज फिर से दिल को एसास हुआ आज फिर से दिल को एसास हुआ ना जाने क्यूं फिर खफा और उदास हुआ साइब अब भी इसमें थोड़ी तड़ब बाकी है इसलिए बार बार रोने का एसास हुआ यह मैंने जमाने के उपर लिखी है कि हम जैसे कि सब्दों का जो यूज करते हैं किसी को किस टाइप लगती है सब्दों के मिठास और कड़वास से यह जमाना बदल गया समझ ना क्या कहना चाहता हूँ मैं सब्दों के मिठास और कड़वास से ये जमाना बदल गया फिर अपने आप में ये पैमाना बदल गया पैमाना यानि कि जो हम आपस में दोस्तों से बात करते थे वो सारा हमार चेंड हो जाता है जब कड़वास आती है जब जुड़ते थे जो राही आपस में जिन से जुडते थे दो राही आपस में जिन से अब बात बात पे उनका नजराना बद गया तेरे चेरे से तेरे चेरे से तेरी नियत जान सकता हूँ मैं सच बताओं तो तुम्हें तुम्हारी रग-रग से पैचान सकता हूँ ना जाने कौन से इल्म की खता चाते हो जो होना चाते हो जुदा फिर भी वफा चाते हो तुम्हारे और मेरे बीच में एक ही मसला बन कर रह गया किसने पाई खुसिया और कौन सब कुछ से गया आखों की जुमारी नहीं होती आखों की जुबानी नहीं होती देख मुझे मुझे से तेरी कुर्बानी नहीं होती खूब महबबत करेंगे आपसे खूब महबबत करेंगे आपसे बस एक बात सुरवात का इसारा तो करो